किसान दोस्तों नमस्कार, आपका एस टी आर खेती में एक बार फिर से स्वागत है। किसान भाइयों, गन्ने की जो हम खेती करते हैं तो उससे अच्छी पैदावार लेने की सोचते हैं। हमें अच्छी पैदावार लेने के लिए काफ़ी अधिक खर्चा भी करना पड़ता है। जैसे उर्वरकों पर हम काफ़ी अधिक खर्चा करते हैं, दवाओं पर काफ़ी अधिक खर्चा करते हैं और growth promoter और ना जाने किन किन चीज़ों पर हम काफ़ी अधिक खर्चा करते हैं, तब जा कर के हमें गन्ने से अच्छी पैदावार मिलती है। दोस्तों आज के जो वीडियो है उसमें हम यही चीज़ बताने वाले हैं कि आप कम लागत में यानी कम खर्चे में अच्छी पैदावार कैसे ले सकते हैं, क्योंकि growth promoter और कुछ चीज़ें ऐसी हैं जो हम मार्केट से ख़रीदते हैं। यदि हम उनको मार्केट से ना खरीद करके घर पे खुद तैयार कर लें तो हमें अच्छी पैदावार मिल जाएगी। और जो चीज़ें हैं उनको यदि हम सही ढंग से यूज करते हैं तो भी हम अच्छी पैदावार कम लागत में कर सकते हैं। सबसे पहले यहाँ पर आपको बता दें कि जब हम गन्ने की बुआई करते हैं तो उसके पहले आपको कुछ काम करने ज़रूरी हैं। यदि आप ये काम कर लेते हैं तो निश्चित ही आपको कम लागत लगानी पड़ेगी। पहली चीज़, आपको गन्ने की बुआई करते समय गन्ने को शोधित करना ज़रूरी है। उसके साथ साथ जब अंतिम जुताई कर रहे हों और पलेवा कर रहे हों तो ट्राइकोडर्मा आपको ज़रूर दे देना है। ट्राइकोडर्मा देने से फ़ायदा क्या होगा कि ये लंबे समय तक फफूंद को रोकता है। दूसरी चीज़ें जब आप यूज करते हैं तो थोड़े दिन तक उनका असर रहता है, उसके बाद उनका काम ख़त्म हो जाता है। तो इस प्रकार से यदि हम ट्राइकोडर्मा यूज करेंगे तो कम लागत भी लगेगी और लंबे समय तक असरदार भी रहेगी। इसके बाद आती है गन्ने की बुआई के पहले हमको उर्वरकों का प्रयोग। तो उर्वरकों में आप कंपोस्ट ज़रूर यूज करें। यदि आप गन्ने की बुआई करते समय नहीं यूज कर, कर पाए हैं तो बुआई करने के बाद जब जमाव हो जाता है तो आप कंपोस्ट दे सकते हैं। लेकिन जब आप कंपोस्ट डालें उसके 24 घंटे के अंदर आपको सिंचाई ज़रूर कर देना है। यदि आप सिंचाई नहीं करते हैं तो जो आप बाद में कंपोस्ट देते हैं उसका इतना अच्छा बेनिफिट आपको नहीं मिलेगा। तीसरी चीज़ दोस्तों आपको ध्यान रखना है कि जब आप देखते हैं कि गन्ने में दीमक आदि भी लगना चालू हो जाती है तो दीमक से बचाव के लिए आप, आपको केरोसिन यानी मिट्टी का तेल ले लेना है। इसकी ढाई सौ एम एल से मात्रा लेकर के तीन सौ एम एल प्रति एकड़ स्प्रे कर देना है। यदि आप सिंचाई कर रहे हैं तो सिंचाई के साथ भी इसको चला सकते हैं, इससे दीमक पर आप अच्छी तरह से कंट्रोल कर पाएंगे। अब बात आती है गन्ने की ग्रोथ और टेलरिंग के लिए। तो गन्ने की ग्रोथ और टेलरिंग के लिए हम एक फार्मूला काफ़ी साल से तैयार किया है और काफ़ी ज़्यादा यूज कर रहे हैं, काफ़ी अच्छा बेनिफिट भी मिलता है। इसके लिए आपको 500 ग्राम जो है सरसों की खली ले लेना है, 4 से 5 उपले ले लेना है और 100 से 150 ग्राम बेसन ले लेना है। सबको मिला करके और आपको किसी टब या ड्रम में डाल देना है, उसमें पानी भर देना है और 10 से 15 दिन तक उसको रखने के बाद उसको छान करके आपको स्प्रे कर देना है। 3 से 4 स्प्रे आप कर देते हैं तो गन्ने की टेलिंग बहुत अच्छी हो जाएगी और गन्ना ग्रोथ भी अच्छी तरह से करेगा। निश्चित ही यदि आप इसको अपनाते हैं तो जो मार्केट में growth promoter मिलते हैं उससे काफ़ी अच्छा रिजल्ट भी आपको मिलेगा और लागत भी कम आएगी।
अब बात आती है कि जब हम पहली सिंचाई कर रहे हैं तो पहली सिंचाई करते समय जो आप दवाएँ आप देते हैं उनको तो आप कीटनाशक आदि दे सकते हैं, उसके साथ साथ आपको 30 से 40 किलोग्राम सरसों की खली दे देना है। सरसों की खली यदि आप दे देते हैं तो उर्वरकों की जो मात्रा आप देते हैं उसमें काफ़ी कटौती कर पाएंगे। जैसे बाद में जब आप यूरिया देते हैं तो यूरिया की जो मात्रा देते हैं उसको आप बहुत कम कर पाएंगे और डीएपी एनपीके जो देते हैं उसमें भी आपको कटौती करने का पूरा मौका मिल जाएगा, जिससे आपकी लागत कम हो जाएगी। दूसरी सिंचाई या तीसरी सिंचाई में आपको उर्वरकों का प्रयोग करने में ध्यान देना है कि सीधे बुआई ना करके यदि हम स्प्रे करते हैं तो स्प्रे करने में लागत कम आती है। यानी प्रति टंकी यदि हम 50 से 60 ग्राम यूरिया लेकर के और उसका स्प्रे कर देते हैं तो यूरिया पे जो काफ़ी अधिक खर्चा आता है उससे आप बचाव कर सकते हैं। इसके बाद दोस्तों एक चीज़ ध्यान देना है कि क्योंकि गन्ना लंबे समय की फसल है तो आपको जुलाई से अगस्त महीने के बीच में दोबारा सिंगल सुपर फास्फेट जो है वो 50 किलोग्राम और यूरिया जो है 50 किलोग्राम दोनों को मिक्स करके बुआई कर देना है। इससे आपके गन्ने की लंबाई काफ़ी अधिक बढ़ जाएगी, यानी हाइट भी आप बढ़ा सकेंगे, गन्ना वजन भी होगा, लागत भी अधिक नहीं लगेगी। क्योंकि इस समय यदि आप एनपीके या डीएपी प्रयोग करते हैं तो उसकी अपेक्षा आप सिंगल सुपर फास्फेट यूज करें, जिससे आपकी लागत में कटौती होगी और आप गन्ने का बचाव भी कर पाएंगे। बाद में यदि कोई रोग लगता है तो आप ताम्रयुक्त छाछ जो होती है उसका यूज करते कर सकते हैं। यानी छाछ को आप वैसे भी यदि ताम्रयुक्त नहीं है तब भी आप समय समय पर छिड़काव करके फफूंद से बचाव कर सकते हैं। तो इस प्रकार से दोस्तों यदि हम इन बातों का ध्यान रखते हैं तो आप अच्छी पैदावार कम लागत में कर सकते हैं। एक चीज़ दोस्तों यहाँ पर और बताना चाहेंगे, यदि आपके गन्ने में किसी प्रकार के ऐसे लक्षण दिखाई पड़ रहे हैं जो पोषक तत्वों की कमी के हैं तो उनको आप ज़रूर पूरा करिएगा, तभी आप अच्छी पैदावार ले सकते हैं। क्योंकि पोषक तत्वों की जो सूक्ष्म पोषक तत्व हैं जैसे जिंक है, आयरन है, मैंगनीज है, इन पर हम नहीं कमी पर ध्यान देते हैं तो भी हमारी पैदावार घट जाती है। तो दोस्तों जानकारी कैसी लगी हमें कमेंट में ज़रूर बताइएगा, लाइक शेयर ज़रूर कर दीजिएगा। मिलते हैं नई जानकारी में, धन्यवाद।